हेलो बच्चों, आज हम पढ़ेंगे the Mumbai musicians. Once upon a time there lived a donkey named Gupu. एक समय की बात है, एक गुपू नाम का एक डोंकी रहता था। He had worked for many years in the house of a farmer. उसने वह फार्मर के घर में कई सालों तक काम किया था, काम करता था। He had carried many heavy sacks of corn and sugarcane from the farm to the factory. वह कई बोरियाँ कॉर्न और शुगर केन की फैक्ट्री से फार्म तक ले जाता था, फार्म से फैक्ट्री तक ले जाता था। He was now very tired and old. अब वह बहुत थक गया था और बूढ़ा हो गया था। The farmer said to Gupu, you are a good donkey. Farmer ने कहा, फार्मर ने गुप्पू से कहा, तुम बहुत अच्छे डोंकी हो। Take this sack of corn and go and see the world before you become too old. यह कॉर्न की एक बोरी ले लो और जाओ, पूरी दुनिया घूमो जब तक कि तुम बूढ़े नहीं हो जाते। Gupu smiled and said goodbye. Gupu मुस्कुराया और अलविदा कहा। He set off towards the city of Mumbai. वह मुंबई सिटी की तरफ चल पड़ा। उसने मुंबई सिटी की तरफ में जाने का फैसला किया। I am good at music. मैं म्यूजिक में बहुत अच्छा हूँ। I will go to Mumbai and be a musician there. मैं मुंबई जाऊंगा और वहाँ एक संगीतकार बनूंगा। On the way he met a dog. रास्ते में वह एक डॉग से मिला। Where are you going? Asked Dupu. Dupu ने पूछा, आप कहाँ जा रहे हो? I am going to Mumbai to be a musician. मैं एक संगीतकार बनने के लिए मुंबई जा रहा हूँ। Would you like to come too? Asked Gupu. क्या आप मेरे साथ चलना चाहोगे? गुप्पू ने पूछा। Yes I would, replied Dupu. Dupu ने उत्तर दिया, हाँ मैं भी चलूँगा। Off went the two friends on the dusty road to Mumbai. दोनों फ्रेंड्स मुंबई की धूल भरी सड़कों पर धूल भरी सड़कों पर मुंबई के लिए रवाना हुए। They saw a ball of fur in the middle of the road. उन्होंने रोड के बीच में एक फर बालों से बनी हुई एक बॉल देखी। Who are you? They asked. उन्होंने पूछा, आप कौन हो?
I am Furry the cat said the cat. बिल्ली ने कहा I am furry मैं फर्री हूँ। Would you like to come with us to become a musician? क्या आप हमारे साथ म्यूजिशियन बनोगी? आप हमारे साथ म्यूजिशियन बनने के लिए जाना पसंद करोगी? Asked Gupu and Dupu together. Gupu और डुपू ने दोनों ने पूछा। Oh I would love to come along replied Furry. Furry ने उत्तर दिया, हाँ मैं आपके साथ चलूंगी। So off went there so off went the three together to become Mumbai musicians. फिर वे तीनों मुंबई में संगीतकार बनने के लिए रवाना हुए। Soon they met Kuku the cock. I love music and wish to join your band. शीघ्र ही उनकी मुलाकात कुकू से हुई और वह भी उनके बैंड में, उसको भी म्यूजिक पसंद था और उनके बैंड में शामिल हो गई। They all reached a house with a light. वे सभी एक घर में पहुंचे एक लाइट के साथ। They were tired and hungry. वे बहुत थक चुके थे और भूखे थे। They peeped in through the window and saw a table with delicious food. उन्होंने विंडो में झांका और एक खाने से भरी हुई एक टेबल देखी। They decided to sing to let the people inside know that they were musicians. उन्होंने गाना गाने का फैसला किया लोगों, अंदर वाले लोगों को यह दिखाने के लिए कि वे एक संगीतकार हैं। दे सैंग, उन्होंने गाया। The people inside thought that ghosts had come to scare them. अंदर बैठे लोगों ने सोचा कि भूत हमें डराने के लिए आए हैं। They run away as fast as they could. उनसे जितनी दूर, जितनी तेज भागा गया वे भाग गए। Gupu Dupu and Furry went went into the house and ate the food till they could eat no more. Gupu Dupu और फर्री घर के अंदर चले गए और उन्होंने खाना खाया और उतना खाया कि जितना कि वह till they could eat no more, जितना वे ज़्यादा नहीं खा सके तब तक खाते रहे जब तक उनकी भूख शांत नहीं हो गई। न्यू वर्ड्स देखते हैं। टायर्ड, टायर्ड मतलब थकना। म्यूजिशियन संगीतकार। पिप्ड झांकना। डिलीशियस स्वादिष्ट। घोस्ट भूत। स्केयर डराना। Thank you. आज की वीडियो में इतना ही।